iphone ko bolkar unlock kaise kare. या दोस्तों, अगर आप जो अपने iphone को लॉक करके रखे हुए हो और उसको जो है बोलोगे अनलॉक iphone, तब जाके आपका जो iphone है वो जो है ऑटोमेटिक जो है अनलॉक हो जाए, तो वो कैसे करते हैं सेटिंग, मैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, हम सीखते हैं iphone में बोलकर लॉक है उसको unlock kaise करते हैं करके, ठीक है। तो दोस्तों इसके लिए आपको एक मार्कर की ज़रूरत पड़ेगी, तो ये आपको मिल जाएगा शॉप पे जाके, या तो आपके पास होगा ही अगर आप स्टूडेंट वगैरह हो तो, या फिर आपको घर में अवेलेबल मिल जाएगा, ठीक है। तो ये मार्कर है दोस्तों ब्लैक कलर का, तो इस तरीके का आपको मार्कर चाहिए, ठीक है। और उसके बाद अब चलिए हम जो है अपने iphone में सेटिंग करेंगे। तो सेटिंग कैसे करते हैं चलिए मैं आपको बताता हूँ। आपको अपने iphone में सेटिंग ऐप ओपन कर लेना है और उसके पहले आपको करना क्या है वो मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। पहले आपको जो अपना जो iphone है उसको लॉक करना है और इस तरीके से प्रेस करना है और यहाँ पे आप इस तरीके से इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करो, स्वाइप अप करो मतलब। उसके बाद आपका पासवर्ड क्या है वो आपको यहाँ पे डालना है। जैसे कि मेरा जो, जो दोस्तों पासकोड है 1432, इस तरीके का मेरा पासकोड है। तो यहाँ पे हम देख लेंगे एक बार फिर से मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए मेरा जो पासकोड हो गया था वो था 143। तो आपको मार्कर ले लेना है और मार्कर में आपका जो पासकोड है, ठीक है ना, लॉक वाला, उसको यहाँ पे आपको टिक करना है। इस तरीके से मार्कर ले लेना है और यहाँ पे टिक करना है 1 4। दोस्तों मार्कर में आप इस तरीके से बीच वाला जो रहेगा, एकदम लॉक का जो बीच वाला रहेगा, उसी को टिक करना है। आप आगे पीछे ना करें, जिससे कि यहाँ पे अच्छे से पासकोड यहाँ पे आप जो है बोल कर unlock वाला सेटिंग करना चाहते हो तो हो सके। तो 1 यहाँ पे 4 3 2, ये देखिए हमने इस तरीके से यहाँ पे मार्कर से टिक लगा दिया है। अब यहाँ पे हम जो है क्लिक करते हैं। ये देखिए आपको इस तरीके से मार्कर से टिक लगा देना है, जो कि मैं लगा दिया हूँ। ये आपको कर लेना है दोस्तों। उसके बाद सेटिंग ऐप को ओपन करना है। सेटिंग ऐप को जब आप ओपन कर लोगे आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको दिखाई देगा दोस्तों एसेसिबिलिटी, ठीक है। यहाँ पे home screen and app library के नीचे में एसेसिबिलिटी, इस पे आपको आ जाना है। अब यहाँ पे आने के बाद आपको दिखाई देगा दोस्तों नीचे में वॉइस कंट्रोल, इस पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे वॉइस कंट्रोल पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले तो आपका जो वॉइस कंट्रोल है वो ऑफ है तो उसको ऑन कर लेना है। इस तरीके से क्लिक करेंगे तो आपका जो वॉइस कंट्रोल है वो ऑन हो जाएगा, यानी बोलकर आप जो है अपने iphone को कंट्रोल कर पाओगे। तो ये वाला सेटिंग आपको ऑन कर लेना है सबसे पहले। तो दोस्तों यहाँ पे वॉइस कंट्रोल जब आपका ऑन हो जाएगा आपको यहाँ पे कमांड पे क्लिक कर देना है, क्रिएट न्यू कमांड पे क्लिक करना है आपको। आप क्या बोलकर यहाँ पे unlock करना चाहते हो यहाँ पे आपको वो लिखना है, unlock iphone।
एक्शन पे क्लिक करना है, रन कस्टम गैजेट पे क्लिक करना है। आपका iphone का पासकोड है जो भी रहेगा आपको यहाँ पे टाइप करना है, जो आपने यहाँ पे मार्क किया है वन फोर थ्री टू। दोस्तों जिस तरीके से आपका पासवर्ड है उसी तरीके से आपको यहाँ पे प्रेस करना है। अगर आपका पासवर्ड फोर थ्री टू वन रहता तो इस तरीके से आपको टैप करना है। तो दोस्तों उसके बाद आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है, बैक करना है, सेव कर देना है और यहाँ पे बैक कर लेना है। अब आपका जो कमांड है वो सेव हो चुका है। अब यहाँ पे अगर हम जो है इसको पूरा क्लोज कर देते हैं और हमारा जो iphone है उसको लॉक करते हैं और यहाँ पे जो है दोस्तों इस तरीके से ड्रैग करते हैं तो हमारा फेस आईडी पहले मांगता है, तो हमने जो है फेस आईडी नहीं दिखाया तो हमारा जो है पासकोड मांगता है। अब यहाँ पे हम बोलेंगे unlock iphone, unlock iphone. ये देखिए हमारा iphone ऑटोमेटिक यहाँ पे अनलॉक हो गया है। और यहाँ पे अगर हम लॉक करते हैं दोस्तों तो यहाँ पे अब बोलते हैं तो unlock iphone. देखिए दोस्तों अब यहाँ पे ये हमारा iphone लॉक स्क्रीन पे रहता है, जैसे कि यहाँ पे ये आप देखिए unlock iphone, तो ये काम नहीं करता। जब यहाँ पे आप प्रेस करोगे तब यहाँ पे इस तरीके से जब आपका iphone ऑन डिस्प्ले हो जाएगा, आप बोलोगे unlock iphone, unlock iphone. ये देखिए हमारे जो सेटिंग किया था वो काम कर रहा है, ये देखिए। लेकिन अब हमारा iphone तो अनलॉक हो रहा है, लेकिन यहाँ पे स्वाइप अप करना पड़ रहा है हमको। तो यहाँ पे हम एक सेटिंग करेंगे जिससे जो है हमको जो है यहाँ पे ये दिक्कत ना हो, यानी कि हमको जो है एक तो ये लॉक है हमारा iphone, ये लॉक है तो हमको इस तरीके से प्रेस करना ना पड़े। प्रेस कर भी देते हैं और यहाँ पे हमारा iphone ऑन डिस्प्ले हो जाता है। उसके बाद भी यहाँ पे अगर हम बोलते हैं unlock iphone, unlock iphone, तो ये काम कर तो रहा है, ठीक है, अनलॉक हो गया यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे फिर उसके बाद स्वाइप करना पड़ रहा है। तो हमको क्या करना पड़ा, पहले तो हमारा जो डिस्प्ले ऑफ था उसको हम यहाँ पे बटन प्रेस करके ऑन किए, उसके बाद unlock iphone बोले तो हमारा जो फ़ोन है उसका जो पासकोड है वो ऑटोमेटिक टाइप हो गया। उसके बाद टाइप होने के बाद हमको स्वाइप अप करना पड़ रहा है। तो हम यहाँ पे एक सेटिंग करेंगे जिससे ये सब समस्या दूर हो जाएगा। तो उसके लिए आपको जो है फिर से अपने iphone में सेटिंग ऐप को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको आ जाना है फिर से एसेसिबिलिटी पे, और उसके बाद आपको टच पे क्लिक कर देना है। टच पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है, नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैक टैप का, तो इस पर क्लिक कर देंगे। और बैक टैप पे क्लिक करने के बाद जो है दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शन है, डबल टैप और ट्रिपल टैप। तो डबल टैप पे आप क्लिक करें और यहाँ पे आपको मिलेगा होम करके, ठीक है। तो होम यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर देना है और इस तरीके से आपको बैक कर देना है। तो यहाँ पे सेटिंग हो चुका है दोस्तों, बैक टैप पे, डबल टैप पे हमारा होम, ये आप कर लीजिएगा। उसके बाद आप जो है अपने iphone को लॉक करें अब यहाँ पे आपको करना क्या है मैं आपको बताता हूँ। आपको यहाँ पे दो टैप करना है अपने iphone के पीछे साइड इस तरीके से। तो दोस्तों पीछे का जो टैप बटन है वो जो है तभी काम करेगा जब आपका iphone ऑन डिस्प्ले हो। तो उसके लिए आपको जो है दोस्तों अपने iphone का ये जो डिस्प्ले है उसको एक बार तो टच करना ही पड़ेगा। अब जैसे आप यहाँ पे अपने iphone को टच कर लोगे उसके बाद आपको जो है यहाँ पे करना क्या रहेगा, दो बार अपने iphone को टैप करें, उसके बाद कुछ इस तरीके से ये आ जाएगा आपके पासवर्ड को डालने के लिए। Unlock iPhone, unlock iPhone, unlock iPhone, ये देखिए उसके बाद आपका iphone unlock हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने क्या किया, अपना iphone उसको लॉक करता हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पे अपने iphone में टच किया डिस्प्ले को, उसके बाद मैं यहाँ पे दो बार टैप करूँगा और दो बार जैसे ही टैप करेंगे ये आ जाएगा unlock iPhone. I face ID काम कर दिया। हाँ दोस्तों, आप फेस आईडी को बंद कर ले पहले तो एक बार अपने iphone के यहाँ पे चले जाइए, यहाँ पे फेस आईडी, आपका iphone अगर फेस आईडी से ओपन हो जा रहा है तो आप उसको पहले बंद कर ले। यहाँ पे iphone unlock कर दे, यहाँ पे ये वाला बटन क्लिक करें। अब आपका जो iphone है वो आपके फेस आईडी से अनलॉक नहीं होगा, आप यहाँ पे पासकोड का ही इस्तेमाल कर पाओगे। अब चलिए, जैसा कि मैं बता रहा था, अपने iphone को इस तरीके से लॉक करें, टच करें डिस्प्ले को, दो बार यहाँ पे टैप करें, उसके बाद ये ओपन हो जाएगा। आप बोलेंगे
Unlock iPhone.
ये देखिए दोस्तों, ऑटोमेटिक आपका जो पासकोड है ना वो टाइप होते गया और यहाँ पे उसके बाद आपका iphone unlock हो गया। अब जो दोस्तों आपको ये, ये काम भी अच्छा नहीं लग रहा है कि आपको टच करना पड़ रहा है यहाँ पे पीछे साइड दो बार टैप, तो उसके बजाय आप क्या कर सकते हो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप जो है दो बार टैप करना नहीं चाहते और उसके बदले आप बोल कर ही यहाँ पे काम करना चाहते हो, तो उसके लिए आपको बताता हूँ कैसे करना है। आप जो है यहाँ पे आप अपने iphone में सेटिंग ऐप ओपन कर लीजिए, उसके बाद वापस एक्सेसिबिलिटी पे चले जाइए और यहाँ पे आपका जो है वॉइस कंट्रोल दिख जाएगा, इस पे आ जाइए और उसके बाद फिर से कमांड पे क्लिक करिए और यहाँ पे आप सर्च करिए होम करके। ठीक है, तो यहाँ पे हम होम लिख देते हैं। ये देखिए आपको होम मिल जाएगा, गो होम, इस पे क्लिक करके आप इसको, अगर आपका डिसेबल है तो आपको इसको ऑन कर लेना है। ठीक है, जब आप ये कर लेंगे ऑन, उसके बाद आपको जो है अपने iphone को लॉक कर देना है। लॉक करने के बाद आपको जो है एक बार टच करना है अपने डिस्प्ले को और यहाँ पे करना है गो होम, आपको इस तरीके से बोलना है। उसके बाद ये ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको बोलना है tap confirm, tap confirm,
Tap confirm.
उसके बाद ये आ जाएगा। उसके बाद आपको बोलना है
Unlock iPhone.
ये देखिए ये ओपन हो गया है। तो मैंने यहाँ पे क्या क्या किया दोस्तों, यहाँ पे go to home, go to home, यहाँ पे एक बार तो टच करना ही पड़ेगा आपको डिस्प्ले पे, ये देखिए। उसके बाद आपको बोलना है
Go to home,
tap confirm, unlock iPhone, ये, ये हो गया दोस्तों। तो इस तरीके से आप जो है दोस्तों सेटिंग कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने दो तरीका बताया है। एक तरीका में आप जो है अपने iphone में जो है इस तरीके से टच करेंगे डिस्प्ले को, उसके बाद दो बार क्लिक करेंगे तब यहाँ पे ये इस तरीके से आ जाएगा।
और उसके बाद बोलेंगे unlock iPhone, unlock iPhone, unlock iPhone, unlock.
इतना देर बाद हुआ भाई, कभी-कभी मेरा आवाज़ समझ नहीं पाता है लग रहा है दोस्तों। मेरा आवाज़ सही है कि नहीं आप बताओ, मेरी गलती है कि इसकी गलती है, ठीक है। तो ये देखिए ये ओपन हो गया है। एक तरीका ये हो गया और दूसरा तरीका में आपको जो है इस तरीके से आपका iphone लॉक रहेगा, तो टच करके डिस्प्ले को ऑन कर लेना है। उसके बाद आपको बोलना है
Go to home, go to home.
हाँ आ गया। अब यहाँ पे ये जो कंफर्म लिखा है ना दोस्तों, ये जो कंफर्म लिखा था ना, उसको आपको फिर से यहाँ पे टैब बोलना पड़ता है, टैब कंफर्म, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ।
Go to home, go to home, tap confirm, unlock iPhone.
अच्छा दोस्तों आप ना आराम से इसको बोलिएगा, ये काम करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप सेटिंग कर लो दोस्तों। उसके बाद आपका जो iphone है उसको आप बोलकर unlock कर सकते हो दोस्तों, मैंने यहाँ पे बताया है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है दोस्तों आपका जो iphone है उस पर ये जो, अ, कलर आपने मार्क किया है उसको आप इसको साफ़ कर लीजिए दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे मैं इस तरीके का एक क्लींजर ले आया दोस्तों, ये आपको मिल जाएगा आपके पास होगा घर में। तो, तो इसको हम यहाँ पे प्रेस कर, अ, स्प्रे करेंगे, कॉटन से यहाँ पे साफ़ कर लो। अब यहाँ पे आपका iphone इस तरीके से साफ़ हो चुका है। अब यहाँ पे हमने साफ़ कर लिया, तो इस तरीके से साफ़ कर लीजिएगा दोस्तों। अब उसके बाद आपको पता है क्या करना है, हमारा YouTube channel subscribe करना है, नोटिफिकेशन को ऑल पे सेलेक्ट करना है। इससे क्या होगा, मेरे और भी नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे। चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।